जहें दोस्तों सागते आपका हमारी यूटूब चैनल में आज के वीडियो में हम लेकर आए हैं आपके लिए बहुत ही महत्पूर्ण कॉस्चन आंसर पन्यास भिदा से सम्मंदित तो वीडियो को पूर अबस्त देखेगा अगर आप चैनल पर पहली बार आएं तो चैनल को स सियर करें तो रोज सबय नव बजे आपके लिए क्लास लाई जाते हैं हिंदी साइटी की जहां पर बहुत ही महत्पूर्ण कॉस्चन आंसर आपके लिए करवाई जाते हैं तो चलिए स्टार्ट करते हैं महत्पूर्ण कॉस्चन आंसर आप पर पूंचे गए हैं आज का फर सास करानी वाला उपन्यास कौन सा है मैं उपन्यास आपके लिए बताना है लाल पीली जमीन या फिर कोहरी में किद्रंग या फिर बह अपना चहरा या फिर पांच आंगनों बाला घर क्या होगा सभी राइट आंसर सभी लोग बताईएगा तनु जी लबली जी सिल्पा जी बताईए कॉस्टिन वर्त्पूर्ण है और आप सभी का इहाँ पर सभी राइट आंसर सतंत्र गुप्त जी एक सभी बता ना है और एक सभी का विल्कुल सभी राइट आंसर आ रहा है कि विकल्प नंबर यहाँ पर जो दिया गया है आपका डी पांच आंगनों बाला घरवा है आप सभी का सभी राइट आंसर होगा विकल्प नंबर चार आप सभी का यहाँ पर सभी राइट आंसर है बिल्कुल से भौती भत्त पॉन कोंषन आपसे आपर पूचा गया है, अंगला कोंशन इहां देखेगा, बालकी की जिंदगी को आधार बनाकर लिखा गया हिंदी का सबसे सफल ओ कलात्म को पन्यास कौन सा है, बताएे। बहुत ही मत्रपोन कॉस्चन आपसे आपर पूचा गया है बालकी की जिंदिगी को आधार बना कर लिखा गया हिंदी का सबसे सफल उकल आत्म को पन्यास की बात करें आपका बंटी मन्नु बंडारी पीली आंदी प्रभाखेताल या पिर तत्सम राजी सेट या पिर एदन मम ये मेत्रे पुस्पा सरल कॉस्चन है सबसे बन जाएगा और आप सभी का सईराइट आंसर है कि आपका बंटी एक उपन्यास है मन्नु बंडारी का जिसमें बालकी की जिंदिगी को आधार बना कर ये उपन्यास लिखा गया सबसे सफ़ा उकल आत्म को पन्यास माना जाता है विकल्प नमबर एक आप सभी का सभी राइट आंसर है आपका बंटी एक कहां गया आपका बंटी कहां गया भंडारी में गया तो भंडारा से भंडारी हो जाएगा मन्नु बंडारी जी का ये पन्यास है के सोर बाबू के सो पन्यास का नायक है बता ये वेलकोल मुनेज जी कॉस्चन नमबर 153 का सही राइट आंसर बताना है सभी लोग शेयन कीजेगा महत्यपूर्ण कॉस्चन पूंचा गया है कली कता वाया वाय पास या पिर रागदरवारी या पिर बयम रक्षाम निसा जी, सुनिज जी और पृती जी क्या होगा सही राइट आंसर कॉस्चन नमबर 153 में के सोर बाबू के सपन्यास का नायके वैव उपन्यास आप के लिए बताना है और आप सभी का यहाँ पर सही राइट आंसर आ रहा है कली कता वाया वाय पास बी जिन्वाननय वी सायत्मो जागर करने वाला हिंदी का फ्रताम उपन्यास कौन सा है वो उपन्यास आपके लिए बताना है एंसे जी कौन सा उपन्यास है वताईए तो नरक पुंड में बास मुट्टी भर कांकर धरती धनना अपना या फिर लोट की बापसी बहती मत्यकून कॉस्चन पूंचा गया है दलतों की बैथा को ब्यापक तीप्र घातों से साहित में ओजागर कने बाला हिंदी का प्रता विकल्प जो सी है आप सभी का यहां पर सही राइट आंसर होगा बिल्कुल सही राइट आंसर एंगला कौस्चन आपर दिया गया है कौस्चन मंबर आपका 55 आपर पूंचा गया है राजिनेतिक विसापर के अंदरे तो पन्यास कौन सा है बताईए छिन नमस्ता है आपका बंटी पीली आंदी या फिर महाभोज चैन कीजेगा चार विकल्प आपके आपर दिये गया है 155 वा कौस्चन आप से पूंचा गया है राजिनेतिक विसापर केंदरे तो पन्यास कौन सा माना जाता है और आप सभी का विजय कांथ जी आपर 155 में सही राइट आंसर आ रह नेतिक विसापर केंदरे तो पन्यास माना जाता है चित्रा मुद्गल को किस पन्यास के लिए ब्यास सम्वान 2003 मिला था वायो पन्यास आपके लिए वतान है आंबा है एक जमीन अपनी गिली गड़ो या पिर इन मैंसे कोई नहीं 156 का सही राइट आंसर वताना है बताए 156 मैं क्या होगा सही राइट आंसर मनीशा जी चित्रा मुद्गल जी को ब्यास सम्वान दिया था कब 2003 मेंTubeके लिए तो आप सभी का सही राइट आंसर है आपका हाँ पर 156 में आभा विकल्क नमबर यह जो है भहिए आप सभी का हाँपर सही राइट आंसर होगा बिलकुल सभ लोगों ने आपर सही राइट आंसर बताया है अंगला कॉस्चन आपर देखते हैं देखें कॉस्चन नमर 177 पूँचा गया है मुंबई के मजदूर संगटनों को केंदर में रखकर लिखा गया हो पन्यास कौन सा है 197 कॉस्चन आप से पूँचा गया है मुंबई के मजदूर संगटनों को केंदर में रखकर लिखा गया हो पन्यास आवर्तन या फिर आवा या फिर हैम बर्गर या पिर पटरंग पुरान यह चार विकल्प दिये गए हैं और सभी लोग बता रहे हैं हाँ पर भी वाला विकल्प की आवा राइट आंसल लगा दीजेगा चित्रा मुद्गल जी का यह पन्यास है आवा और यह जो है मुंबई के मजदूर संगटनों को केंदर में लिखकर जो है लिखा गया उपन् कहानी के लिए या फिर मिर्दुला गर्ग को कट गुलाब के लिए उसा प्रियंबदा को पच्पन खंबे लाल दिवारें के लिए बता यह चैन कीजेगा सभी लोग बहुत ही महत्त्य पूर्ण कौस्चन पूशा गया है मैं रोन्यासा पर बता यह क्या होगा सभी राइट आंसर है मिर्दुला गर्ग को कट गुलाब के लिए विकल्प नमबर सी जन्वानवी चैन क्या है उनका यहां पर सई राइट आंसर हो का मिर्दुला गर्ग को कट गुलाब के लिए यह वाला विकल्प जो है आपका सई राइट आंसर होगा सूची एक को सूची दो से सुम प्रेम कहानी यह मम्ता कालिया मम्ता कालिया मम्ता मम्ता कालिया इस प्रकाज जो है स्वमिलित किये गए हैं बिल्कुल सही राइट आंसर है कल्पना जी एंगला कॉस्चन आप देखे कूट में आपका विकल्प नंबर जो डी है आप सभी का सही राइट आंसर होगा कॉस्चन नंबर आप से यहाँ पर 160 मूचा गया है मम्ता का में आपके लिए बताने एक पत्नी के नोट से नरक दर नरक प्रेम कहानी या दुख्खम सुख्खम बताईए बहुत ही महत्यपूर्ण कॉस्चन पूंचा गया है कॉस्चन नंबर 160 पूंचा गया है और 160 में आप सभी का सही राइट आंसर है कि वह उपन्यास कौन सा है एक पत्नी के नोट साब सभी का सही राइट आंसर होगा एक पत्नी के नोट साब सभी का सही राइट आंसर है विकल्प नंबर A जिनोने भी शेहन क्या है उनका यहाँ पर सही राइट आंसर होगा विल्कुल सही अगला कॉस्चन देखे उपन्यासों को उपन्यास कारों के सां स सुमिलत करना है तो चलिए सुचि एक को चुचिり सुमिलत कर देते है या आप करा पर पूट भी देगए है यहां पर आपके लिories बताने कमलेश्वर जी का कौन सा है कलेश्वर जी का उपन्यस बताना है एक सलक सन्तावन गलिम सलक 270 गलिम फिर भी कम है तो कम से कम लेसर हो जाएंगे और उसा प्रियंबदा जी का कौन सा माना जाता है अपन्यास सेस यात्रा सेस यात्रा और ममता कालिया ममता कालिया जी का हो जाएगा जो पन्यासे एक पत्नी के नोट से और महेंदर भल्ला एक पत्ती के नोट से इस फिरकार यहाँ पर जो है सु चंदरकांता को किस उपन्यास के लिए ब्यास सम्मान दौजार पांच प्राप्त हुआ था तो बता ही दौजार पांच का जो ब्यास सम्मान था वह किसको दिया गया था किस उपन्यास के लिए दिया गया था चंदरकांता को अर्थांतर अंतिम साथ छे कथा सती सर एलान गली जिन्दा है सिर्णी जी क्या होगा सही राइट आंसर बताए लाइक सेर सभी लोग कर देंगे एक बार जोनों ने अभी तक वीडियो को लाइक और स्थेर नहीं किया है और क्वास्चन नमबर 162 में आप सभी का कथा सतीसर सही राइट आंसर होगा कथा सतीसर जो उपन्यास है ये चंदर कांता जी का उपन्यास है ब्यास सम्वान 2005 इसी उपन्यास को दिया गया था कौर्शन नमबर आपसे यहां पर 163 मूचा गया है कि आतंक बाद से तरस्त कस्मीर का पिर्माने को सजीव चित्रण करने वाला उपन्यास कौन सा है बता ये उपन्यास आपके लिए ब बतास्ता बहती है अंत्यम साक्ष या फिर कता सतीसर अग्ला कौस्चन देखे अमेरिकी नारी जीवन को अंतर व्यथा उदगटित करने वाला उपन्यास कौन सा है बताईएगा आओ पेर पेर घर चले चेन नमस्ता पीली आंधी या पिर ताला बंदी 164 में आपके लिए चेन करना है सही राइट आंसर और क्या होगा सही राइट आंसर सबी लोग बताएंगे प्रिती जी और यहाँ पर महत्वपूर्ण कौस्चन पूँचा गया है 174 में अमेरिकी नारी जीवन की अंतर विता उदगटित करने वाला उपन्यास जो माना जाता है वह माना जाता है आओ पेंपें घर चलें आओ पेंपें घर चलें ये वाला विकल्प आप सभी का सही राइट आंसर है विकल्प नमबर एक जिन्वान भी चन क्या है उनका यहाँ पर सही राइट आंसर होगा बिल्कुल सही राइट आंसर है अंगला कॉस्चन देखे कॉस्चन नमबर आपसे यहाँ पर पूंचा गया 165 बा कॉस्चन है पूर्षों के बर्चस्टों के बृद्ध अपनी अलग पहचान बनाने में संगर सुरत नारी को केंद में रखकर लिखा गया उपन्यास कौन सा है 165 में पी ली आंधी है या फिर चन नमस्ता है अंतम साक्ष है या फिर कता सती सर है 165 में आपके लिए चैन करना है सही राइट आंसर क्या होगा चैन कीजे 4 विकल्प आपके आपर दिये गए हैं और आप सभी का सही राइट आंसर 165 में विकल्प नमबर बी राइट आंसर है चिन नमस्ता आप सभी का सई राइट आंसर होगा बहुत बढ़िया विकल्प नमबर 209 अभी चिन क्या है याँपर होगा Q626-235 तक पृत्यक प्रिश्ण उपन्यास का नाम दिया गया है उसके लेखाख सअरूप चार विकल्प दिया है सभी विकल्प का आपके लिए चन कनना है अंत्राल उपन्यास किन का माना जाता है ये आपके लिए आपके लिए अहाँ पर बताने अंत्राल बताईए अंत्राल उपन्यास किन का माना जाता है सिबानी, किष्णा सुबिती, मोहन राकेश या फिर कमलेश सर 166 में question आप से पूंचा गया है और 166 में आप सभी का स्री राइट answer आ रहा है कि यह पन्यास माना जाता है कि इनका विकल्ब नमबर आपका स्री राइट answer होगा मोहन राकेश मोहन राकेश आप सभी का स्री राइट answer है विल्कुल सभी बहुत बढ़िया विकल्ब नमबर सी जन्वान भी चेन क्या है उनका सभी राइट answer होगा मोहन राकेश के बीच कोई अंतराल नहीं है विल्कुल अंगला question देखे अक्षयवट बताना है अक्षयवट के लेकक कौन मानी जाते है 167 question है यह उपन्यास माना जाता है अक्षयवट और्गिन का उपन्यास यह बताना है चंदरकांता, मेत्रियो पॉस्पा, सूरिबाला या फिर नासरा सर्मा चार विकल्प देखे हैं बहुत ही महत्यवट कौस्चन आपसे आपर पूंचा गया है सभी लोग आंसर कमेंट में बताईएगा चेन कीजेगा बताईए तो अक्षयवट बताना है तो अक्षयवट और पन्यास किन का माना जाता है तो विल्कुल सही राइट आंसर आ रहा है आप सभी का यहाँ पर कौस्चन नंबर यहाँ पर दिया गया 167 वो नाशरा सर्मा जन्वाने भी चेन किया है उनका सही राइट आंसर होगा नाशरा सर्मा आप सभी का विल्कुल सही राइट आंसर है तो विल्कुल चाही बहुत बढ़िया विकल्प नमबर डी वाला विकल्प आप सभी का सही आंसर है अनाम स्वामी उपन्यास किन का माना जाता है बताइए अनाम स्वामी कौश्चन नमबर 168 में आपके लिए चैन करना है क्या होगा सही राइट आंसर जैनेंदर कुमार या हजारी परसाद दुबेदी या फिर भगवती चै अनाम स्वामी उपन्यास किन का माना जाता है और आप सभी का यहाँ पर सही राइट आंसर आ रहा है कि 168 में आप सभी का जो विकल्प नमबर एक है वैं सही राइट आंसर होगा जैनेंदर जैनेंदर आप सभी का नहीं ता ठाकुर जी विल्कुल सही राइट आंसर होगा उनका यहाँ पर सही राइट आंसर होगा. Question number आप से यहाँ पर पूंचा गया है? Question 179 है, अजय की डाइरी, यह उपन्यास किन का माना जाता है, बताइए. अजय की डाइरी, उपन्यास है, अब्दल बिस्मिल्लाइका, डाक्टर देवराज, यह पर रामदरस मेश्र, यह पर प्रियमचंद्र. Question मत्पूर्ण है, पृतिबा यादव जी और आप सभी का यहाँ पर सही राइट आंसर है. Question नमबर 170 में, वेकल्प नमबर ठाओगा राइट आंसर, बी राइट आंसर है कि अजय की डाइरी देव, अजय की डाइरी देव, देव से देवराज हो जाएंगे, बिल्कुल सही राइट आंसर है. बी वाला वेकल्प जन्वनवी चेन क्या है, मुनका यहाँ पर सही राइट आंसर, बहुति महत्य पूर्ण कॉस्चन पूंचा गया आप से, अंगला कॉस्चन है आप देखेगा, कॉस्चन नमबर 170 आप से पूंचा गया है, अदिखला फूल, अदिखला फूल बताना ही ए अपर दे गए है, और बहुत यह महत्य पूर्ण कॉस्चन राजकुमारी जी यहाँ पर पूंचा गया है, और आप सभी का यहाँ पर सही राइट आंसर है, 170 में अदिखला फूल हरिवद जी का उपन्यास माना जाता है, विकल्प नमबर सी जन्वनवी चेन क्या है, उनका आपर सही राइट आंसर होगा, बिल्कुल सही बहुत बढ़ियां सभी लोगा ने आपर सही आंसर बताया है, अपराजिता की बताने, अपराजिता की लिखा कौन माने जाते हैं, ब्रंदा बनलाल बर्मा है, इला चंद जोसी हैं, डाक्टर दिवराध हैं, या चतुर सेन है चेन कीजेगा 171 में, बहुती महत्त पूर्ण कॉस्चन या पर पूंचा गया है, नीलम जी, 171 में आपके लिख बताना है, अपराजिता पन्यास किन का माना जाता है, तो बिल्कुल सही राइट आंसर है, विकल्प नमबर एक यानिकी चतुर सेन, चतुर सेन आप सभी का सह राइट आंसरों का विकल्प नमबर, डी जिन्वाने वी चेन क्या है, उनका यहाँ पर सही राइट आंसर होका, एक से कत्तर में, अंगला कॉस्चन या पर देखेगा, कॉस्चन नमबर आप से यहाँ पर पूंचा गया है, 172 कॉस्चन है, अर्द नारिस्वर, अर्द नार कॉस्चन नमबर आप से यहाँ पर 172 पूंचा गया है, मत्वण कॉस्चन दिया गया है, अर्द नारिस्वर, अपन्यास के लेकर कौन माने जाते हैं, और 172 में सभी लोग बता रहे हैं, कि विकल्प नमबर एक सही राइट आंसर होगा, यानि कि विश्णू प्रभाकर, व एक जिन्वन अभी चेन क्या? उनका यहाँ पर सही राइट आंसर होगा, बिल्कुल सही राइट आंसर हैं बहुत बड़ियां, खौступ नमबर आपको 103 पूंचा गया है, आतं को पन्यास के लेकर कौन माने जाते हैं, बहुत ही मत पूंच्छेण पूंचा गया है, मत्यास बत आतन को पन्यास पूँचा गया है जो कि आप सभी का यहाँ पर सही राइट आंसर आ रहा है कि यो पन्यास माना जाता है किनका तो विल्कुल सही राइट आंसर एक सो तेहतर में विखल नमबर आपका जो यहाँ पर दिये गया है भी वह आप सभी का सही राइट आंसर है नरें चोतर्वा पुंछा गया है आदा गाओ बता नहीं अपन्यास केंसा भाणना जाता है राही आदा गांव क्या सायिनी का है चयम कानता है राही मासूम रज्ण सुरवाल या कोम क्योंना मत्वणर के और आप सभी से राइट आंसर राजन जी विलrando कुछ्टन मत्व पुंठा ग अंसरों का जो कि सभी लोगों ने आपर सही राइट आन्सर, चेनक्या एंगला कौस्चन देखेगा, कौस्चन अंबर आप से याँ पर पूंचा क्या है, 175 कौस्चन है आपका बंटी, वो पन्याज के लेखी का कौन मानी जाती है, यो पन्याज किन का माना जाता है आपका बं अगर जो राजन द्यादा मन्नु बंडारी सरेल कॉस्चन पूँचा गया है आपका बंटी उपन्यास किन का माना जाता है तो 175 में आप सभी का सही राइट आंसर आपका बंटी कहां पर गया है बंडारी में गया है तो बंडारी आप सभी का सही आंसर होगा मन्नु बंडारी म मन्नु वंडारी आप सभी का विल्कुल सही राइट आंसर एड़ी वाला विकल्प है उकड़े हुए लोग पन्यास के लेकक बताना है एक सो चैतरवा कॉस्चन आप से पूंचा गया है राजन्द्यादब मन्नु वंडारी ममता कालिया या फिर सिवानी बताइए उन्निमा ज रोगा उखड़े हुए लोग राजन्द्यादब जी का विकल्प नंबर एक जिन्वाने भी चैन क्या है उनका यहां पर सही राइट आंसरों का महत्तपून कॉस्चन पूंचा गया है बिल्कुल सही उग्रतारा वताने कॉस्चन नंबर 177 है उग्रतारा विकल्प नंबर सही राइट आंसर चैन कीजेगा क्या होगा सही राइट आंसर उग्रतारा और उग्रतारा आप सभी का सही राइट आंसर है उग्रतारा विकल्प नंबर आप सभी का भी वाला विकल्प जो है वह सही राइट आंसर होगा विल्कुल सही बी जिन्वाने भी चैन क्या है कि न जल्ली उग्र हो जाते हैं उग्र नांग से नांगरजन उग्र से उग्रतारा इनका उपन्यास है अंगला कॉस्चन देखेगा एक पती के नोट सो पन्यास के लेखा कौन माने जातिया भी अपनने पड़ा था एक पती के नोट सममता का लिया सानी महंदर वल्ला या फिर महरो निसा परवेज कॉस्चन मत्पुन है और आप सभी का सही राइट आंसर क्या होगा लबली जी मत्पुन कॉस्चन पूँचा गया है 178 वा कॉस्चन है और आप सभी का सही राइट आंसर है एक पती के नोट सो पूँचा है तो महंदर वल्ला आप सभी का सी वाला वेकल्प जो है सही राइट और गागर एक पत्नी के नोट्स पूंचा जाता तो ममता कालिया विल्कुल सही राइट आंसर अंगला कॉस्चन देखे अगनी पंकी अगनी पंकी बताना है कॉस्चन नमबर 189 में ममता कालिया उसा प्रियंबदा मन्नू बंडारी या फिर सुर्वाला बता ये चैन कीजेगा कॉस्चन आपका यहाँ पर मर्त्वपूर्ण पूंचा गया है नीता टाकोर जी 189 वा कॉस्चन है और अगनी पंकी पूंचा गया है यह उपन्या स्किन का माना जाता है तो 189 में आप सभी का सही राइट आंसर विल्कुल सही सूर्यवाला सूर्यवाला मुनेश जी विल्कुल सूर्यवाला आप सभी का सही राइट आंसर है विखल्प नंबर जो D है तो आप सभी का यहाँ पर सही राइट आंसर होगा अंगला कॉस्चन आपका देखेगा कॉस्चन नंबर 180 आप से पूंचा गया है यह लड़की बताने उपन्यास किन का माना जाता है बता यहूसा प्रियंबदा, किष्णा सोबिती, मन्नु बंडारी या चित्रा मुदगल यह लड़की उपन्यास किन का माना जाता है चार विकल्प हैं बहुती महत्यपून कॉस्चन आप से पूंचा गया है संजु जी और आप सभी का सही राइट आंसर है एक स्वास्ती का किष्णा सोबिती यह लड़की किष्णा सोबिती जी का यह जो है उपन्यास माना जाता है विकल्प नंबर भी आप सभी का यहाँ पर जो है सही राइट आंसर होगा जो कि सभी लोगों ने यहां पर सही राइट आंसर चैन क्या है अंगला कॉस्चन देखेगा कॉस्चन नमबर आप से पूंचा गया है 181 कॉस्चन है कि कुरू कुरू स्वाहा वो पन्यास के लेकर कौन माने जाते है मनुहर शाम जोसी है स्रीलाल सुकल है या फिर स्वाम प्रकास है या फिर पंकज विष्ट है कुरू कुरू स्वाहा के बताना है यह पन्यास किन का माना जाता है और आप सभी का बिल्कुल सही राइट आंसर अपन जोस में आकर बोलते है कुरू कुरू स्वाहा जोस में आकर बोलते हैं ना स्वाहा बिल्कुल सही राइट आंसर है, अंगला क्वास्चन यहाप देखेगा, क्वास्चन नमबर 182 आपसे पूंचा गया है, कलंक मुक्ती पूंचा गया है, कलंक मुक्ती उपन्या स्किन का माना जाता है, अब्दुल बिस्मिल्लाए, बदी उद्जमा, कमली स्वर, या फिर फनि चैन कीजेगा, कलंक मुक्ती उपन्या स्किन का माना जाता है, चार विकल्प आपकी दिये गए है, 182 वा कॉंच्चन आपसे यहापर पूंचा गया है, 182 में आपके लिए चैन करना है, कलंक मुक्ती उपन्या स्किन का माना जाता है, तो आप सभी का विल्कुल स्वर, आइट आंसर, 182 में, D, फनिस्टो नात रेणू, फनिस्टो नात रेणू, आप सभी का स्वर, आइट आंसर है, बहुत बढ़ी है, सभी लोगों ने आपर विकल्प नमबर D, जिन्वान अभी चैन क्या है, उनका यहाँ पर सभी राइट आंसर होगा, अंगला क्वास्चन देखेगा, क्वास्चन नमबर आप से यहाँ पर पूंचा गया है, यह 183 वा क्वास्चन है, क्या आप बताना है, क्या आप उपन्या स्किन का माना जाता ह कॉस्चन नमबर 183 में बता ये क्या पुपन्यास किन का है मनुवर स्याम जोसी, कमलेश्वर, सर्वेश्वर या सेखर जोसी कॉस्चन मत्यपोण है 183 बा कॉस्चन यहाँ पर पूंचा गया है और आप सभी कहें हाँ पर सभी राइट आंसरों का माना जाता है बिल्कुल सभी राइट आंसर, विकल्प नमबर 183 चैन क्या है उनका यहाँ पर सभी राइट आंसर होगा काला जल बताना है, काला जल उपन्यास किन का माना जाता है ये कॉस्चन बहुती वहत्यपोण, कॉस्चन पूंचा क्या है मुर्दूलगर गे सानी मेत्रे पुस्पा या फिर प्रभा केतान 184 का सही राइट आंसर बताईएगा ठेन कीजेगा क्या होगा सही राइट आंसर पृतिवास जी सौनी गुपता जी बताईए तनु जी बिलकुल बहुती महत्रपून क्वास्चन पूचा गया है काला जल उपन्यास किन का माना जाता है और सानी सभी लोग बता रहे हैं यहाँ पर 184 में विकल्प बी आप सभी का यहाँ पर सही राइट आंसर होगा बी बाला विकल्प जनौने भी चैन क्या है उनका यहाँ पर सही राइट आंसर है यहाँ पर काले फूल का पूधा उपन्यास के लेका कौन माने जाते हैं 185 में आपके लिए बताने वगबती चन बर्मा है या फिर प्रभा खेतान है या फिर लक्षमी नारन लाल है या राजी सेठ हैं काले फूल का पूधा यह बता रहें आपके लिए उपन्यास उपन्यास विदा की रचिना माने जाती है और आप सभी का यहाँ पर प्रेंका यादब जी सही राइट आंसर होगा कि यह माना जाता है उपन्यास किनका तो लक्षमी नारन लाल पच्चासी का सी वाला विकल्प जो है विजय जी भै आप सभी का सही राइट आंसर होगा विकल्प नमबर सी जिन्वान अभी चैन क्या है काले फूल का पौधा लक्षमी नायंडाल उनका यहाँ पर सही राइट आंसर होगा कॉस्चन नमबर यहाँ पर 186 पूँचा गया है किस्सा नर्वदा बेन गंगु भाई एक इनका उपन्यास माना जाता है धन्विय बारती या मनुवर स्याम जोसी इलाचंद जोसी या पर स्यालेस मत्यानी वताईए 186 पूँचन आपसे पूँचा गया है बहुती मत्पूण कौश्चन यहाँ पर दिया गया है और आप सभी का सही राइट आंसर क्या होगा किस्ता नर्बदा बेन गंगो भाई यह कौश्चन मत्पूण है आपका और आप सभी का यहाँ पर सही राइट आंसर है कि उपन्यास जो है यह माना जाता है किनका सेलिस मत्यानी सेलिस मत्यानी यानी की विकल्प नंबर डी वाला जो विकल्प है आप सभी का सही राइट आंसर होगा अनगला कौस्चन यहां पर दीखेगा कौस्चन अंबर आपसे यहां पर पूंचा गया 187 माना जाता है बताइए गर्म राक बताना है कौस्चन मत्पून है यहां पर कौस्चन अंबर 187 है और पेंदरनाट अस्क यपर फणेशो नात रेणू या भीष मिसाइनी या धर्म बीर भारती 187 का सही राइट आंसर तो आप सभी का सही राइट आंसर है कि गर्म राख को जो भी छुएगा वो अस्क बहाएगा क्योंकि गर्म राख में आग होगी आग से आप जल जाओगी तो फिर अस्क आप बहाओगी तो गर्म राख जो भी छुएगा तो अस्क बहाएगा अस्क से क्या हो जाएगा ओपें धरनात अस्क तो इनी का ओपन्यास माना जाता है कौनसा गर्म राख तो बिल्कुल सभी विकल्प नमबर एक आप सभी का सही राइट आंसर यहाँ पर होगा कौस्चन नमबर आप से यहाँ पर 188 पूंचा गया है घर्म राख जाता है 188 में सभी लोग चैन करेंगे बताइए चैन कीजेगा और कौस्चन आपका महत्तपूर्ण पूंचा गया है यहाँ पर सरित्ता जी और विकल्प नमबर क्या होगा 188 में सहिराइट आंसर घर्म राख पूंचा गया है और घर्म राख यह दन्बीर भारती इलाचन जोसी, चतुरसयन सास्त्री या पर यस्पाल तो आप सभी का सहिराइट आंसर है 188 में विकल्प नमबर जनोंने भी चनक्या इलाचन्द जोसी तो वह आप सभी का सहिराइट आंसर होगा विकल्प नमबर आपका भी जो है सहिराइट आंसर है जोस वाले आग्बी से घर्म होने लगी है तो जोस से क्या हो जोसी और घर्म वही इनका उपन्यास माना जाता है बिल्कुल सहिराइट आंसर है चंद्रकांता संतती उपन्यास किन का माना जाता है एक सो नवासी वा कॉस्चन आपसे पूंचा गया है गोपाल राम गहमरी अमरित लाल नांगर देव की नंदन खत्री किसूरी लाल गोस्वामी एक सो नवासी में आपके लिए शेयन करना है चंद्रकांता संतती और आप सभी का यहाँ पर नामविर जी सही राइट आंसर होगा एक सो नवासी में विकल्प नंबर जनोने भी सी शेयन किया देव की नंदन खत्री उनका यहाँ पर सही right answer होगा देव की नंदन खत्री आप सबी का सही answer अवेकल्प नंबर ओपी यह वाला जो है वे सही right answer होगा अंगला question यहाँ पर देखेगा Q embora gw.'' यहाँ पर लबली जी 190 बा question पूंचा गया है क्या पूंचा गया है? चित कोबरा बताना है उपन्या स्किन का माना जाता है एक बाद लाइक अबस्ते कर लेंगे जिन्होंने अभी तक लाइक नहीं किया है सुरेंद्र जी लाइक करते जाएगा सभी लोग रोज आपके लिए सुबह नौ बजे एक लास लाई जाती है चित कोब्रा माना पन्या स्किन का माना जाता है ममता कालिया महरोन निसा परवेज या फिर महत्रे पोस्पा या मिरदूला गरग तो 190 का सभी का स Series Right Answer है चित कोब्रा कैसा है मिरदूल है मिरदूल चित कोब्रा मिरदूल तो ये मिरदूला गरगे जी का अपन्यास माना जाता है विल्कुल सही विकल्ट नंबर आपका जो डी है बहुत आप सभी का रीमा जी सही Right Answer गाड़ी वाला विकल्प आपका सही अंसर लगा देते हैं अंगला कॉस्चन देखे का जहाज का पंची जहाज का पंची उपन्यास किन का माने जाता ही लाचंज जोसी नराला देपकी नंदन खत्री या पिर यस पाल बताईए कॉस्चन नमबर आपका या पर 191 पूंचा गया चार विकल्प देखे हैं और जहाज का पंची अपन ने इसको याद किया था कि जहाज का पंची जो है जोस में आगया जोस में बिलकुल सही राइट आंसर है तो जोसी आप सभी का सही राइट आंसर होगा इला चंद जोसी त का याँ पर सही राइट आंसर होगा जूटा सचो पन्यास किनका माना जाता है कॉस्चन नमबर 192 है 192 भगवती चन वर्मा यसपाल भगवती प्रसाद वाच्पे या फिर अमरित लाल नांगर जूटा सचो पन्यास कई बार पूंचा गया बहुती मत्त पूर्ण कॉस्चन है और उपी मीना जी क्या होगा सही राइट आंसर कॉस्चन नमबर 192 आप से याँ पर पूंचा गया है और 192 में आप सभी का सही राइट आंसर है कि यसपाल लगा दीजेगा सही राइट आंसर याँ पर विखल्प नमबर बी जो है बहुत सही राइट आंसर होगा यसपा आपसे पूंचा गया है, रांगी रागव, नांगर्जुन, भगवती, चन बर्मा, या फिर फड़े स्वनात रियलू और आप सभी का सही राइट आंसर है, आपर क्या होगा, कोस्च नमबर में 593 कि पूंचा गया है, चिर तेले मेड़े रास्ते कहां कि भगवती के, चिर तो भगवती के दर्सन करने जा रा है growing तो रास्ते कैसे है, तेले मेड़े, चिर तेले मेड़े का आप सभीowe का जो असी वाल अविकल्प भगवती चण बर्मा वैं आप सभी का यहाँ पर सई राइट आंसर होगा तेड़ मेड़े रास्ते भगवती चण बर्मा कौस्य नमबर आप से आपर 94 पूंचा गया है डांक बंगला बताइएगा डांक बंगला उपन्यास किन का माना जाता है यस पाल कौस सिक सर्वेश्वर या कमलेश्वर बताइए कि कौस्य नमबर 194 है और 194 में आप सभी का सभी राइट आंसर यहाँ पर क्या होगा तो सिल्पा जी सभी लोग यहाँ पर चैन कर रहे हैं कि वेकल्प नमबर यहाँ पर 194 का डी राइट आंसर लगा दीजेगा यानि कि डांक अपने भारत में कम हैं डांक बंगला भारत में कम हैं तो कम से कमलेश्वर आपका यहाँ पर सभी राइट आंसर होगा विकल्प नमबर डी राइट आंसर कमलेश्वर जी का उपन्यास माना जाता है डांक बंगला डार से विछडी बताइए डार से विछडी 195 में उपन्या स्किन का माना जाता है चैन कीजेगा लाइक अभी भी भी बहुत सारे लोगों ने नहीं किया वीडियो को लाइक सभी लोग जल्ली से कलेंगे दिनेश जी और कॉस्चन नमबर एक सभ अभी कर्षणा सूबिती या फिर मेत्रे पुस्पा मिरदूला गरग या फिर प्रभाग खीतान कोश्चन नमबर आप से यहां पर पंचानवे पूंचा गया है और आप सभी का सभी राइट आंसर होगा डार से बिछडी बिलकुल सभी राजन जी डार से बिछडी तो केष्ण से जो है मिलन हो गया डार से बिछडी तो केष्ण से मिलन हो गया तो के डार से बिछडी एक किष्णा सोबिती जी का उपन्यास माना जाता है विकल्प नमबर आपका जो एक है वह सही राइट आंसर होगा बहुत बढ़िया विकल्प नमबर एक जिन्वानवी चेन क् सही राइट आंसर होगा संजु जी विल्कुल चाहिए अंगला कॉस्चन देखे 196 वा कॉस्चन पूँचा गया है डूबते मस्तूल बताना है लबली जी विल्कुल क्या होगा सही राइट आंसर कॉस्चन मर्त पूण पूँचा गया है डूबते मस्तूल ये उपन्यास किन का माना जाता है वीश मिसानी नरेश महता कौसिक या फिर उपेंदर नात असके question मत पूण है और आप सभी का सही right answer आ रहा है डूबते मस्तूल ये उपन्यास किन का माना जाता है 196 में नरेश महता बहुत सारे लोग बता रहे हैं कि विकल्प नंबर भी right answer लगा दीजेगा तो बिल्कुल सही लगा दिया विकल्प नंबर दो में सही right answer धाईगर बताना है धाईगर उपन्यास किन का माना जाता है इसको भी अपनने कई वार याद किया है कृष्णा सुबती राजी सेट गिरी राज किसूर या फिर कमली स्वर question मत्पूर है, 197 वा question पूँचे ग्या है और आप सभी का क्या होगा सही right answer तो question मत्पूर है धाईगर बताना है और सभी को पता होगा कि धाईगर ये वार पन्यास माना जाता है और धाईगर गिरी धाईगर गिरे या फिर गिरी तो गिरी से गिरी राज के सूर आप सभी का सही राइट आंसर है विकल्प नमबर सी जिन्वाने भी चैन क्या है उनका यहाँ पर सही राइट आंसर होगा बिल्कुल सही राइट आंसर है तितली उपन्यास किन का माना जाता है बताए जैनेंद्र कुमार, अमरि राय विवे की राय या फिर यस जैसंकर प्रसाद चैन कीजेगा चार विकल्प आपके देगा है विजय जी और नीलम जी तनु जी क्या होगा सही राइट आंसर सतंत्र जी तो कॉस्चन नमबर आपके 198 है विकल्प नमबर जिनों ने भी चैन किया है अंठान नमबर में क्या चैन किया है डी उनका सही राइट आंसरों का तितली जो है जैसंकर प्रसाद जी का उपन्यास माना जाता है विकल्प नमबर चार रीमा जी सही राइट आंसरों का कॉस्चन नमबर 199 है दिब्या किनका उपन्यास माना जाता है यस्पाल जैनेंद्र जैसंकर प्रसाद या फिर ईला चंद जोसी कॉस्चन नमबर आपसे यहाँ पर 199 पूंचा गया बहुत ही महत्त पूर्ण कॉस्चन यहाँ पर दिया गया है बताईए जैन कीजेगा महत्त पूर्ण कॉस्चन नहाँ पर दिया गया है दिब्या उपन्यास जो कि कई बार पूंचा गया महत्त पूर्ण question है और आप सभी का यहां पर सही right answer है कि दिव्या उपन्यास तो माना जाता है या असपाल जी का विकल्प नमबर एक जिनोनवी चन्क्या उनका सही right answer होगा दिव्या उपन्यास यासपाल जी का माना जाता है अंगला question देखे धरती धनना अपना अपन्या skin का माना जाता है बता ये धरती धनना अपना ओम्परकास वालमी की जगदीश चंद्र से परसाद से या नियमी सराए और विल्कुल सही right answer है question number 200 पर question है और दोसों का सही right answer है धरती धनना अपना बिल्कुल सही right answer है विकल्प number यहाँ पर जोनों ने बीचेन किया उनका सही right answer है ना धरती अपनी ना धन है अपना अपनी तो कौन है जगदीश है जगदीश कौन है जगदीश ना धर्ती न धन अपना इस पर कार्यात कर सकते हैं अपनी तो जगदीस हैं धर्ती धन अपना यो पन्या जगदीस चंद मातुर जी का माना जाता है बिल्कुल सही अंगला क्वास्चन या पर नरेंद्र मोहिनी उपन्या स्किन का माना जाता है दो सो एक का सही राइट आंसर बता नरेंद्र मोहिनी अमरितलाल लांगर देवराज या फिर देव की नंदन खत्री या फिर रांगे रागब तो क्वास्चन मर्त्पूर्ण है 201 का सही राइट आंसर बताना है और आप सभी लोग बता रहे हैं नरेंद्र मोहिनी उपन्यास तो माना जाता है किनका विकल्प नंबर सी आप सभी का सही राइट आंसर है देव की नंदन खत्री आप सभी का सही राइट आंसर होगा विकल्प नंबर जन्वने सी चेन क्या है उनका या पर सही राइट आंसर होगा बहुत बढ़िया इस प्रकार के जो है आज की क्लास में अपने महत्वपूर्ण कॉस्चन आंसर थी वो पढ़ियास बिजासे सम्वंदित और भी है जो अपन कल की क्लास में कंप्लीट करेंगे तो आज की वीडियो में वस इतना ही सभी लोग वीडियो को लाइक कर लें लाए जाती है तो उस्ते भी सभी लोग जुड़िएगा और साम को चार बजे जो student के यूटूब चैनल है उस पर एक क्लास लाए जाती है तो उस्ते भी सभी लोग जुड़िएगा तो सभी के लिए बहुत-बहुत दन्यवाद आज के वीडियो में और लाइक से रवस्त कर लेंगे अंस जी लवली जी मनीशा जी और अनीता जी संगीता जी दिरेश जी कलपना जी निसा जी अंस जी और मुनेश जी सरीता जी सिलपा जी नामबीर जी ओपी मीना जी और रीमा जी सिरनी जी तनू जी ने सरीता गौतम जी राजन जी, विल्कुल प्रेंका जी, नामवीर जी, सुरेंदर जी, दनेश जी, सभी के लिए बहुत-बहुत धन्यवाद और सतंत्र गबत जी, सिलपा जी, पृतिवा जी, संगीता जी, सिलपा जी, प्रेंका जी, अन्स जी, सभी के लिए बहुत-बहुत धन्यवाद नीलम जी मुनेश जी और ममता जी हनीता ठाकुर जी प्रीती जी और डाक्टर नीता जी विजय जी प्रेंका जी नीलम जी तनू जी तो सभी के लिए बहुत बहुत धन्यवाद और लाइक से रवस्त कर लेंगे सभी लोग आज के वीडियो में निसा वर्मा जी वस इतना ही और सभी के लिए बहुत बहुत धन्यवाद जय हिंद